श्रीमद् भागवत कथा का महत्व। मित्रों, श्रीमद् भागवतम एक मोक्षदायिनी ग्रंथ है। अठारह पुराणों में सबसे सर्वश्रेष्ठ पुराण श्रीमद् भागवतम है। अगर आप श्रीमद् भागवतम को पढ़ने के फायदे जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे जरूर चेक करें। मित्रों, श्रीमद् भागवतम भगवान श्री कृष्ण जी का चरित्र है। जो भी इस ग्रंथ को पढ़ता है उसका जीवन 360 डिग्री बदल जाता है। आज के इस video में श्रीमद् भागवतम की महिमा क्या है Iske Bare Me बात करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना यह हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मित्रों, श्रीमद् भागवतम की कथा से मन का शुद्धिकरण होता है, इससे संशय दूर होता है और शांति व मुक्ति मिलती है। श्रीमद् भागवतम कथा से जन्म जन्मांतर के विकार नष्ट होकर प्राणी का लौकिक और आध्यात्मिक विकास होता है। जहां अन्य युगों में धर्म लाभ एवं मोक्ष प्राप्ति के लिए कड़े प्रयास करने पड़ते हैं, वहीं कलयुग में कथा श्रवण या पढ़ने मात्र से व्यक्ति भवसागर से पार हो जाता है। श्रीमद् भागवतम की कथा से सोया हुआ ज्ञान वैराग्य जाग जाता है। भागवत कथा कल्पवृक्ष के समान है, जिससे सभी इच्छाओं की पूर्ति की जा सकती है। भागवत कथा के श्रवण से परीक्षित को मोक्ष प्राप्ति हुई थी, तो श्रीमद् भागवतम की कथा से प्राणी को मुक्ति प्राप्त होती है। भागवत कथा के माध्यम से मनुष्य भगवान के शरण में पहुंचता है, वरना वह इस संसार में आकर मोह माया के चक्कर में पड़ जाता है। इसलिए आपको समय निकालकर श्रीमद् भागवतम कथा का श्रवण या पाठ करना चाहिए। कलयुग में भागवतम साक्षात श्री हरि का रूप है। पावन हृदय से इसका स्मरण मात्र करने पर करोड़ों पुण्यों का फल प्राप्त हो जाता है। भागवत कथा के श्रवण या पाठ के मात्र से ही प्राणी मात्र का कल्याण संभव है। जैसे कि मैंने बताया, भागवतम साक्षात श्री हरि का रूप है, क्योंकि जब भगवान श्री कृष्ण अपनी लीला खत्म करके अपने धाम जा रहे थे, तब बाकी के भक्तों ने कहा, हे प्रभु, हम आपके बिना यहाँ कैसे रहेंगे? तब श्री कृष्ण जी ने कहा, मैं श्रीमद् भागवतम में समाया हुआ हूँ। तो श्रीमद् भागवतम भगवान श्री कृष्ण जी का ग्रंथावतार है या साक्षात उन्हीं का स्वरूप है। अगर आपके पास श्रीमद् भागवतम है तो आपके पास स्वयं भगवान श्री कृष्ण है। ये ग्रंथ कोई निर्जीव किताब नहीं है, ये स्वयं भगवान श्री कृष्ण है। इसलिए इसके पाठ के साथ साथ इसकी पूजा भी अवश्य करें, क्योंकि ये स्वयं प्रभु हैं। इसलिए हर दिन इसका पाठ अवश्य करें। मित्रों, आज की video में Bhagvatam ki mahima बताने की कोशिश की गई है। आप हर रोज इसका पाठ करें और इस वीडियो को शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.